So good morning guys, welcome back to another blog. आज मंडे है और अभी बज रहे हैं एक। तो आप लोग सोच रहे होंगे कि एक बजे मैं क्यों गुड मॉर्निंग बोलता हूँ। तो दोस्तों वैसे तो गुड आफ्टरनून बोलना चाहिए, लेकिन मैं जब भी अपना ब्लॉग शुरू करता हूँ, चाहे दिन में हो, आफ्टरनून, इवनिंग, नाइट, कभी भी हो, तो मैं गुड मॉर्निंग बोल के ही शुरू करता हूँ, क्योंकि जब भी पहली बार मिले किसी से तो उनको गुड मॉर्निंग ही विश करना चाहिए। ये मैं बहुत सालों से प्रैक्टिस कर रहा हूँ। तो good morning and welcome back. आज एक बजे ब्लॉग स्टार्ट कर रहे हैं क्योंकि मैं तकरीबन दस बजे उठा हूँ सो के। मैं सोते सोते मुझे दो ढाई बज चुका था, क्योंकि काफ़ी वीडियोस में शूट किया था, एडिटिंग कर रहा था। इनफैक्ट थोड़ा सा फैमिली के साथ टाइम स्पेंड कर रहा था। बहुत टाइम हो गया कि फैमिली के साथ टाइम स्पेंड नहीं कर पा रहा था। ज़्यादातर समय शूटिंग कर रहा हूँ, कॉल्स ले रहा हूँ, तो थोड़ा सा वाइफ बच्चे के साथ टाइम स्पेंड किया और इसीलिए मैंने रात को कोई शूटिंग भी नहीं करी। कल कल बिल्कुल भी शूटिंग करने का मन नहीं किया। तो मैंने आप लोग को दिखाया था कि मैं कल गया था बाइक का पूजा करने, उसके बाद फिर मैं लंच किया, उसके बाद शूटिंग ही नहीं किया और वीडियो भी अब्रप्टली ख़त्म कर दिया था क्योंकि शूटिंग करने का मन ही नहीं कर रहा था। और आज भी सुबह उठ के बिल्कुल मन नहीं कर रहा था, काफ़ी लेट उठा हूँ। मैं एक ट्रांजिशन फेज़ में हूँ। आप लोग को बताया था कि जब भी आप एक लो कार्ब या कीटोजेनिक डाइट फॉलो करते हैं तो एक ट्रांजिशन फेज़ आता है। वो फेज़ मेरे लाइफ में आ चुका है और मुझे कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा है। बहुत ही अजीब सा लग रहा है, अजीब सा फीलिंग हो रहा है, क्योंकि बॉडी में ग्लूकोज़ की कमी हो गई है, जिसकी वजह से काफ़ी दिक्कत होती है, ब्रेन फॉग होता है, कुछ मन नहीं करता है, इरिटेबिलिटी होती है। तो ये कुछ सिम्टम्स है जो आपको होते हैं और ये एक लो कार्ब डाइट फॉलो करेंगे तो आपको होगा। यही चीज़ आप लोग को झेलना है। अगर आप नहीं झेल पाए ये चीज़, ज़्यादातर लोग इसी फेज़ में गिव अप कर देते हैं। तो मैंने ऑलरेडी ब्रेकफास्ट कर लिया है। ब्रेकफास्ट में मैंने चार अंडा एज़ यूजुअल लिया है और एक कप चाय पिया है, इसलिए उसकी भी शूटिंग नहीं किया, मन ही नहीं कर रहा था। तो लेकिन आप लोग को बता दिए, चार अंडा विथ चीज़ मैंने लिया और एक कप चाय। और अभी एक बज रहा है, अभी तक मैंने कुछ नहीं खाया। मैंने ब्रेकफास्ट करी थी तकरीबन साढ़े दस बजे के आसपास। तो अभी कुछ नहीं खाऊंगा, सीधा लंच खाऊंगा। लंच में क्या करूंगा वो आप लोग को ज़रूर दिखाऊंगा, लेकिन उसके पहले एक चीज़ मैं और दिखा देता हूँ। प्रोटीन बहुत इंपॉर्टेंट है। ये सारे चीज़ में एक एडिक्वेट अमाउंट में प्रोटीन बहुत ज़रूरी है और मेरा प्रोटीन सोर्स आप लोग को मालूम है चिकन। और मैंने अभी लिशियस से चिकन ऑर्डर किया है, थोड़ा बहुत फ़िश भी ऐड किया है आज, फ़िश भी ऑर्डर किया है। तो आइए दिखाते हैं। ये देखिए, ये लिशियस से ही मैं मंगाता हूँ सब कुछ। Fresh meats and sea food delivered right. तो बहुत ही बढ़िया है। और यहाँ लिशियस से जब भी आप कुछ मंगाओगे तो फास्ट डिलीवरी है और मुझे आज तक कोई शिकायत नहीं आया इनसे। तो ये देखिए, मैंने काफ़ी डब्बा मंगाया है, एक, दो, तीन और एक चार, इसके अंदर काफ़ी कुछ है। तो आइए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और आप लोग को दिखाते हैं। तो ढाई बजने वाला है और ढाई बजे से मेरा कॉल शुरू हो जाता है। ढाई बजे से लेके साढ़े आठ बजे तक मेरा लगातार कॉल रहता है। तो मुश्किल से मेरे ख्याल से पंद्रह मिनट बच रहे हैं, तो मैं फटाफट से खाना खाता हूँ। आइए आपको दिखाते हैं लंच में आज क्या है। तो मेरा लंच जो है आज आप देखो, ये खीरा और टमाटर है और ये सारे सब्जी है। तो आज बेसिकली सब्जी ही खाऊंगा। ये क्या सब्जी है ये आप देखो, ये है कॉलीफ्लावर राइस, गोभी का राइस टाइप जैसे बनाया है। ये गोभी का सब्जी है और ये पनीर है, कैप्सिकम है और मशरूम है। तो आप देख सकते हो ये सारे चीज़ जो है ये वेजिटेरियन ही है। तो बहुत लोग मेरे से पूछते हैं कि वेजिटेरियन वालों के लिए कुछ बताइए, वेजिटेरियन वालों के लिए कुछ बताइए। तो ये प्योर वेज है, इसमें बिल्कुल भी नॉन वेज नहीं है। और प्रोटीन सोर्स इसका जो है वो पनीर है और बाकी जितने भी आप देख रहे हैं उसमें फाइबर है और विटामिन्स है और मिनरल्स है। तो सब्जी में आपको विटामिन्स, मिनरल्स, एंटीऑक्सीडेंट्स, फाइटोकेमिकल्स ये सारे चीज़ मिल जाते हैं। तो वेजिटेरियन वाले ये सारे चीज़ खा सकते हैं। जैसे कि मैं आप लोग को कह रहा हूँ कि राइस नहीं खाना है तो राइस की जगह पे कॉलीफ्लावर राइस आप बना सकते हैं। मैंने आपको दिखाया कॉलीफ्लावर राइस कैसे होता है। कॉलीफ्लावर राइस बनाइए, उसमें बहुत सारे और वेजिटेबल्स मिलाइए, एक पुलाव जैसा लगता है, बहुत ही बेहतरीन डिश है। कॉलीफ्लावर राइस कैसे बनाता है मैंने अपने diaafit channel पे वो वीडियो डाला है। अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है तो cauliflower rice, what is the alternative of rice ऐसे करके एक टॉपिक होगा, वो वीडियो सर्च करिए, वो वीडियो देखिए और कॉलीफ्लावर राइस ज़रूर खाइए, तो बहुत अच्छा लगेगा आपको और आपको ऐसा लगेगा ही नहीं कि आप राइस मिस कर रहे हैं। तो मैं जल्दी जल्दी खाना खाता हूँ और उसके बाद अपना सारे कॉल्स लेता हूँ। तकरीबन पौने पाँच बज चुका है, मैंने काफ़ी कॉल्स ले लिया है। तो अभी मैं एक छोटा सा ब्रेक लेने जा रहा हूँ और आज मेरे डाइट में उतना ज़्यादा फैट नहीं था तो मैं एक बुलेट प्रूफ कॉफ़ी बनाने जा रहा हूँ। और आज से मैं एक साइक्लिकल या साइक्लिक कीटोजेनिक डाइट फॉलो करूँगा। साइक्लिक कीटोजेनिक डाइट क्या है बने रहिए इस ब्लॉग में, बताऊंगा, आगे बताऊंगा कि साइक्लिक कीटोजेनिक डाइट क्या होता है। तो ब्लॉग को पूरा ज़रूर देखिए। साइक्लिक कीटोजेनिक डाइट काफ़ी अच्छा रहता है मसल बनाने के लिए। मसल अगर आपको गेन करना है तो बहुत ही इफ़ेक्टिव है। हालांकि उतने ज़्यादा साइंटिफिक स्टडीज़ नहीं है, लेकिन मुझे लगता है कि साइक्लिक कीटोजेनिक डाइट काफ़ी हेल्प करता है मसल बिल्डिंग में, मुझे हेल्प करता है एटलीस्ट। तो साइक्लिक कीटोजेनिक डाइट मैं काफ़ी साल से फॉलो कर रहा हूँ, तीन चार साल हो गया मेरे ख्याल से। तो क्या होता है साइक्लिक कीटोजेनिक डाइट, बने रहिए और अंत तक इस ब्लॉग के आपको पता चल जाएगा। तो अभी बज रहे रात के साढ़े नौ और मुझे बहुत तेज़ नींद आ रहा है, तो आज मैं बहुत जल्दी सोने वाला हूँ, ये तो पक्का है। मैं वैसे हमेशा बोलता हूँ कि जल्दी सो जाऊँगा, लेकिन सोता नहीं हूँ, एडिटिंग करके ही सोता हूँ। लेकिन आज पक्का मैं सो जाऊँगा। आज मैं बिल्कुल भी एडिटिंग नहीं करूँगा, हिम्मत ही नहीं है, क्योंकि इतना ज़्यादा कॉल्स मैंने ले लिया है। अब बहुत ज़्यादा थक गया हूँ, बहुत तेज़ नींद आ रहा है। उसका पहले मैं खाना खा लेता हूँ। आज खाना क्या है, लास्ट मील है मेरा, आइए दिखाते हैं लास्ट मील में मेरा क्या है। तो ये देखो, ये मेरा लास्ट मील है। ये तीन अंडे का भुर्जी है और ये दिन में जो मैंने गोभी मटर का सब्जी खाया था वो है, और ये कैप्सिकम और पनीर और मशरूम का सब्जी है। पनीर तो हमने पहले ही खा के ख़त्म कर दिया, तो अभी पनीर बचा नहीं है, तो यही है। और आज मैं अभी सलाद नहीं खाऊंगा, बहुत ज़्यादा सलाद खा लिया है मैंने। तो अभी मैं अपना डिनर करता हूँ और डिनर के बाद आप लोग को एक और इन्फॉर्मेशन देना है, वो है साइक्लिक कीटोजेनिक डाइट क्या होता है, अभी बताता हूँ। पहले मैं खाना खा लेता हूँ, फिर आप लोग से बात करते हैं। तो मेरा फाइनल मील हो गया है, आप लोगों ने देखा, बहुत ही सिंपल था। उसमें थोड़ा सा हमने अंडा ऐड कर दिया। आज मेरे को चिकन खाने का बिल्कुल भी मन नहीं था, हालांकि चिकन हमने मंगा लिया था, लेकिन चिकन बिल्कुल भी मन नहीं था खाने का, तो मैंने कहा तीन अंडा बना दो। उसमें थोड़ा सा वाइफ ने चीज़ भी डाल दिया था, तो थोड़ा सा फैट और मिल जाएगा मुझे, मिल गया। इनफैक्ट खा चुका हूँ मैं ऑलरेडी। तो मैं साइक्लिक कीटोजेनिक डाइट के बारे में आप लोग को बता रहा था। साइक्लिक कीटोजेनिक डाइट बेसिकली क्या होता है कि आप पाँच दिन तक एक लो कार्ब डाइट फॉलो करते हैं और एक या दो दिन आप हाई कार्ब डाइट फॉलो करते हैं, तो साइकिल करते हैं, साइक्लिक कीटोजेनिक डाइट इसको बोलते हैं। तो अभी मैं क्या करूँगा, मैं Monday to Friday low carb diet खाऊंगा, पचास ग्राम के नीचे नेट कार्ब रखूँगा अपना, ताकि मैं कीटोसिस में रहूँ। और सैटरडे और संडे को हाई कार्ब डाइट लूँगा। हाई कार्ब डाइट का मतलब होता है कि सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट जो कैलोरीज आएगा वो कार्बोहाइड्रेट से ही आएगा। प्रोटीन ऑप्टिमम रखूँगा और फैट पाँच परसेंट या दस परसेंट मैक्सिमम रखूँगा। तो ये है साइक्लिक कीटोजेनिक डाइट और इसको मैं लगातार फॉलो करता रहूँगा। हालांकि ये ब्लॉग जो है चौदह दिन तक ही रहेगा, लेकिन इसके बाद भी मैं यही रूटीन फॉलो करता रहूँगा, साइक्लिक कीटोजेनिक डाइट। इससे होता क्या है कि आप कभी भी किसी चीज़ से बोर नहीं होते हैं। आपको कार्बोहाइड्रेट खाने का मन करता है, बिरयानी खाने का मन है, रोटी खाने का मन है, चावल खाने का मन है, कुछ भी खाने का मन है, तो आप उसको खा सकते हैं और इसीलिए आप इसको सस्टेन कर सकते हैं।
तो इसीलिए मैं अभी चार साल हो गया मेरे को बीच बीच में मैं कीटोजेनिक डाइट फॉलो करता आता हूँ और इसलिए फॉलो कर पाता हूँ क्योंकि मैं साइक्लिक कीटोजेनिक डाइट फॉलो कर रहा हूँ और इससे आपकी मसल भी डेवलप होती है। मैंने काफ़ी मसल गेन किया है। diabetes जब मैं रिवर्स किया था तब मैंने बहुत मसल वेस्ट कर लिया था, लेकिन उसके बाद मैंने साइक्लिक कीटोजेनिक डाइट के बारे में समझा और अमल किया और मैंने अच्छा खासा मसल अभी गेन किया है और जिसकी वजह से मेरी बॉडी अभी भी इंसुलिन सेंसिटिव है। तो उम्मीद करता हूँ इस ब्लॉग से भी आप लोग को कुछ ना कुछ अच्छा इन्फॉर्मेशन मिला होगा और साइक्लिक कीटोजेनिक डाइट क्या होता है आप लोगों ने समझ लिया होगा। तो इसी के साथ इस ब्लॉग को यहीं पे ख़त्म करते हैं। अगर ब्लॉग को यहाँ तक देख लिया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन दबा दे ताकि इस तरह के वीडियोस जो मैं बनाता हूँ हर वीडियोस का नोटिफिकेशन आप लोग को मिलते रहे। तो इसी के साथ इस ब्लॉग को यही ख़त्म करते हैं। मैं मिलूँगा आप लोगों से एक नए ब्लॉग के साथ। तब तक स्वस्थ रहे, मस्त रहे। इस ब्लॉग को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।